हेलो दोस्तों, आज मैं फिर लेकर आई हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स, ये बिहार की बहुत ही फेमस रेसिपी है। तो आप इसको क्या बोलते हैं, हमारे यहाँ बोला जाता है thekua इसको। तो आप इस मनचाही डिज़ाइन दे सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना। तो फ्रेंड्स, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पर लिया है एक कटोरी आटा, और आपको अगर ज़्यादा लेना हो तो ज़्यादा ले सकते हो। तो दोस्तों, हमने यहाँ पर एक कटोरी आटा ले लिया है और अब हम उसको डालेंगे बाउल में। और फ्रेंड्स, ध्यान से देखें, हमने यहाँ नमक का बनाया है। तो फ्रेंड्स, वहाँ पे मीठा बनता है और लेकिन हमने यहाँ नमक का बनाया है, तो थोड़ा हमने नमक डाला है। और नमक डालने के बाद हमने अच्छे से इसको मिला दिया है। तो मिलाने के बाद हमने इसमें कोई मोयन वोयन नहीं दिया है और हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और बहुत ही अच्छा सा डो लगा के एकदम परफेक्ट तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, हमारा डो लग के तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच ऑयल। तो हम ऑयल डाल के बहुत ही अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे और जो हमने आटा लिया था उसको हम बहुत ही अच्छे से मिलाएंगे और इसको हमने चीकना कर लिया है, जितना हम पे हुआ चिकना कर लिया है और चिकना ही करना। अब हम इसके क्या करेंगे, हम इसको डो के आकार में बहुत ही अच्छे से लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो हमें कुछ इस तरीके की लोइयाँ चाहिए, एक साइज की चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब हम इसको एक साइड में रख देंगे। एक साइड में हमने उठा के रख दिया है, एक को उठाया है और बहुत ही अच्छे से इसको चिकना करना है, इसमें कोई दरार ना रहे। तो दोस्तों, हम इसको बहुत ही अच्छे से चिकना कर देंगे, जो दरार है वो भी मिटा देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने सारी दरार मिटा दी और चार हमने बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा इसको दबाते प्रेस करते जाएंगे। तो हमने कुछ इस तरीके से इसको दबा दिया है, जिससे मोटा भी ना रहे और पतला भी हो जाए। तो अब हम इसको थोड़ा बेल लेंगे, जिसको ये पतला हो जाए, ज़्यादा मोटा भी ना रहे। तो दोस्तों देखिए, हमने इसको कुछ इस तरीके से कर लिया है, जिससे मोटा भी नहीं रहेगा। और अब हमें चाहिए कंघा। तो कंघे की हमें सहायता से इसको बनाना है, जो हम कंघे की सहायता से इसको डिज़ाइन दे रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, हमने डिज़ाइन क्यों दी है, क्योंकि जो मोटा भी है तो वो पतला भी हो जाएगा और जो कंघा के हम डिज़ाइन देंगे इसको। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने बहुत ही अच्छे से इसको डिज़ाइन दे दिया है। और डिज़ाइन देने के बाद अब मैंने लिया है यहाँ पर एक कैंची। तो कैंची का हम बनाएंगे इससे फ्लावर। तो दोस्तों इस तरीके से कुछ फ्लावर बना के तैयार करना है। अब जो हमारी कंघी की डिज़ाइन थी उस तरफ को हमको इस तरीके से काटते जाना है।
ध्यान से देखना फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा ये thekua बन के तैयार होता है और डिज़ाइन भी बहुत ही कटना नहीं चाहिए। जो अब हमारी साइड से रह गई थी तो हम उसको कट कर लेंगे। आप चाहो तो चाकू से भी कट कर सकते हो। तो दोस्तों हम अगर चाकू से करेंगे तो हमारी डिज़ाइन बन के तैयार नहीं होगी। अब हम इस तरीके से इसे दबाते जाएंगे और कुछ इस तरीके से इसे बनाते जाएंगे। और दोस्तों थोड़ा इसको दबा लेना जिससे मोटा भी नहीं रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा बनके बहुत ही अच्छी तैयार हुआ है। तो अब हमने यहाँ पर लिया है एक ब्लू कलर का। तो फ्रेंड्स हमने इसमें बीच में रख दिया है जिससे हमारे ये thekua बहुत ही सुंदर लगे देखने में। तो फ्रेंड्स सारे बन के तैयार हुआ है। इस तरीके से आप अगर बनाते हो तो बहुत ही अच्छा लगता है और सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप thekua बना के तैयार कर सकते हैं। बिहार की फेमस रेसिपी है, बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है, मोटा भी नहीं रहता है और सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब।